नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मैं एक बार फिर से स्वागत करना चाहूँगा आपके अपने YouTube चैनल स्टॉक एक्सपर्ट्स में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पूरे Stock Market का एक ओवरव्यू लेंगे और बजट से पहले दोस्तों क्या-क्या चीज़ें हमें ध्यान में रखनी है। जैसे कि दोस्तों आपको पता है कि एक तारीख को हमारे इंडिया का बजट आने वाला है और उससे पहले दोस्तों अगर आप देखेंगे तो Stock Market पे इसकी हमें झलक देखने मिली रही है। और अगर दोस्तों आप Stock Market को रेगुलरली फॉलो करते आ रहे होंगे तो पिछले तीन चार दिनों में दोस्तों हमें काफ़ी वॉलेटिलिटी देखने मिल रही है मार्केट में। चाहे हम nifty की बात करें या सेंसेक्स में दोस्तों, दोनों में हमें काफ़ी वॉलेटिलिटी देखने मिल रही है। और इसी के चक्कर में दोस्तों अभी global market से एक काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ आ रही है जिस पे हमें आपको अपडेट देना है। साथ ही साथ अगर आज की बात करें दोस्तों तो पूरे Stock Market की हम ओवरव्यू की बात करेंगे और क्या कौन से अच्छे स्टॉक्स हो सकते हैं अभी के लिए बाय करने के लिए, किस पर आप रिसर्च कर सकते हैं और आगे दोस्तों आपको कैसा आपको इंटरेस्ट मिल सकता है उस पर सभी चीज़ें आज की ये वीडियो में हम जानेंगे। तो ओवरऑल दोस्तों Stock Market का एक रिव्यू रहेगा बजट से पहले का। सो, अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और आइए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले दोस्तों वीडियो। और सबसे पहले दोस्तों अगर आप देखेंगे तो Nifty 50 की हम बात करते हैं और आज की अगर आप इसकी क्लोजिंग प्राइस देखेंगे तो 167 पॉइंट्स के साथ दोस्तों ये डाउन है लगभग लगभग एक परसेंट के आसपास। मॉर्निंग में दोस्तों अगर आप देखेंगे तो हमें गैप डाउन में nifty ओपन होता हुआ दिखा और काफ़ी दोस्तों नीचे nifty जा चुका था। अगर आप ऑलमोस्ट देखेंगे 200 टू 300 पॉइंट के आसपास हमें गैप डाउन देखने मिला है nifty. और इसके पीछे दोस्तों क्या रीज़न था ये इसे भी मैं आपको बताऊंगा आगे वीडियो में। बट सबसे पहले अगर आप देखेंगे दोस्तों तो उसके बाद हमें nifty में रिकवरी भी देखने मिली। आफ्टर आफ्टरनून के बाद अगर आप देखेंगे तो nifty में काफ़ी लगभग दोस्तों लगभग डेढ़ परसेंट के आसपास हमें रिकवरी देखने मिली। लेकिन ओवरऑल दोस्तों अगर आप देखेंगे तो आज के दिन मार्केट डाउन ही रहा और काफ़ी सारे दोस्तों ऐसे शेयर हैं जिनमें हमें काफ़ी अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी अभी देखने को मिल रही है, जिसमें अगर आप दोस्तों अगर आप ब्लू चिप स्टॉक्स को फॉलो करेंगे तो ये काफ़ी अच्छे स्टॉक्स अभी काफ़ी अच्छे प्राइस पे मिलते हुए आपको नज़र आ रहे हैं। इसमें मैं आपको दोस्तों कुछ एग्जांपल भी दूंगा बट वो आगे वीडियो में आएगा। बट सबसे पहले दोस्तों अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो ये हमें मार्केट डाउन देखने मिला उसकी हम वजह जान लेते हैं। जो दोस्तों अगर आप देखेंगे तो मॉर्निंग सेशन में जो 200 से 300 पॉइंट nifty डाउन था, इसके पीछे दोस्तों Fed की Meeting थी और वहाँ से दोस्तों जो हमें खबरें मिली है उसके वजह से अगर आप देखेंगे तो nifty हमें डाउन देखने मिला। वेल, Fed की Meeting में दोस्तों हुआ क्या ये भी मैं आपको बता देता हूँ। एक्चुअली में दोस्तों Fed का अगर आप देखेंगे यूएस में जो Fed है दोस्तों वो इंटरेस्ट रेट हाइक करने के बारे में काफ़ी दिनों से सोच रहा है और इसीलिए दोस्तों अगर आप देखेंगे तो जब भी यूएस में Fed की Meeting होती है तो Indian market में हमें काफ़ी वॉलेटिलिटी भी देखने मिलता है। खासकर अगर आप देखेंगे दोस्तों तो नीचे साइड हमें ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने मिलता है, मार्केट काफ़ी नीचे जाने की कोशिश करता है।
और यही दोस्तों यहाँ पर भी हुआ। अगर आप देखेंगे दोस्तों कल रात में ही 26 जनवरी के आसपास अगर आप देखेंगे दोस्तों तो यूएस में यहाँ पे जो यूएस की जो Fed की Meeting थी उसमें दोस्तों जो जेरेमी पोवेल है, जो यहाँ पे दोस्तों इनके एक हेड है, उन्होंने ये बयान दिया है कि जो इनके जो मॉनेटरी पॉलिसीज़ है उस पर जो इंटरेस्ट रेट लगता है वो आने वाले टाइम में हाई किया जा सकता है, इंटरेस्ट रेट को बढ़ाया जा सकता है। और इससे दोस्तों अगर आप देखेंगे तो डायरेक्टली असर किस पे होगा, इस पे डायरेक्टली असर दोस्तों Indian market पे होगा। Indian market पे कैसे होगा, क्योंकि दोस्तों अगर आप देखेंगे जो एफ I I का इनफ्लो आता है इंडिया में, जो भी share market में दोस्तों एफ I I की इन्वेस्टमेंट होती है वो धीरे धीरे कम होना स्टार्ट होगी। और इसीलिए अगर आप दोस्तों ट्रैक करेंगे तो पिछले कुछ दिनों से एफ I I की जो सेलिंग्स है वो इंडिया में काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है, यानी कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट दोस्तों Indian stock market से एग्जिट ले रहे हैं। इसके पीछे दोस्तों यही रीज़न है क्योंकि जो यूएस का फेडरल रिजर्व है उनके जो चेयरमैन हैं जेरोम पोवेल दोस्तों, उन्होंने अभी कल के दिन ही मीडिया हाउस में ये अभी बयान दिया है कि लगभग लगभग वो आने वाले मार्च के टाइम से, आने वाले मार्च के महीने से दोस्तों ये इंटरेस्ट रेट को धीरे धीरे बढ़ाना स्टार्ट करेंगे। वेल, इसके पीछे दोस्तों रीज़न क्या है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। एक्चुअली में अगर आप दोस्तों देखेंगे तो यूएस में जो इन्फ्लेशन है वो धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है और पिछले 40 सालों का दोस्तों उसने हाई टच किया है। और इसी की वजह से दोस्तों अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जेरोम पोवेल का ये फैसला आया है, उन्होंने बताया है कि आने वाले टाइम में वो इंटरेस्ट रेट को हाई करेंगे ताकि इन्फ्लेशन को काबू में किया जा सके। और इसका दोस्तों डायरेक्टली असर आप देखेंगे तो Indian stock market पे पड़ता है। Indian stock market पे एफ I I's के थ्रू दोस्तों ये डायरेक्ट असर पड़ता है। और इसी के वजह से अगर आप देखेंगे दोस्तों तो मार्केट हमें सीधा डाउन देखने मिला, काफ़ी सेलिंग प्रेशर हमें देखने मिला। खासकर अगर आप देखेंगे दोस्तों IT और फार्मा सेक्टर में हमें ज़्यादा डाउन देखने मिला, वहाँ पे ज़्यादा सेलिंग हुई, वहाँ पे प्रॉफिट बुक किया गया। और ये दोस्तों एक लाजमी बात है, अगर आप देखेंगे इंटरेस्ट रेट हाई होगा तो एफआईआई का दोस्तों आउटफ्लो भी बढ़ेगा। सेम हमें यही देखने मिला मार्केट में। लेकिन इसके बाद दोस्तों अगर आप देखेंगे तो आफ्टरनून होते होते मार्केट ने रिकवरी के साइन दिखाना स्टार्ट किया और वापस से recover कर गया लगभग लगभग डेढ़ परसेंट के आसपास। इसके पीछे दोस्तों अगर आप रीज़न देखेंगे तो यहाँ पे कंपनीज़ के रिज़ल्ट आ रहे हैं, क्वार्टरली रिजल्ट्स दोस्तों अनाउंस हो रहे हैं और काफ़ी अच्छा खासा हमें प्रॉफिट देखने मिल रहा है उसमें। इसी के वजह से दोस्तों अगर आप देखेंगे तो आज के दिन हमें पीएसयू बैंकिंग सेक्टर में भी दोस्तों हमें काफ़ी उछाल देखने मिला। साथ ही साथ दोस्तों ऐसे काफ़ी सारे शेयर्स थे जिसमें हमें दोस्तों उछाल देखने मिला। यहाँ पर अगर आप देखेंगे ऑटो और बैंक इंडाइसेस दोनों में हमें दोस्तों उछाल देखने मिला। एफएमसीजी, रियलिटी, फार्मा और आईटी में दोस्तों भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे हमें गिरावट देखने मिले, लेकिन ओवरऑल परफॉर्मेंस मार्केट में दोस्तों नेगेटिव ही था। बट एक हिसाब से दोस्तों जो कंपनीज़ के रिज़ल्ट आ रहे हैं, क्वार्टरली रिज़ल्ट आ रहे हैं और हमारा दोस्तों जो सबसे अच्छा है जो बजट आने वाला है, उसकी पॉजिटिव होने की दोस्तों यहाँ पे राह देखी जा रही है। यहाँ पे काफ़ी लोग ऐसा मान रहे हैं कि जो आने वाला बजट है वो काफ़ी पॉजिटिव हो सकता है, वो share market पे काफ़ी पॉजिटिव इम्पैक्ट डाल सकता है। यही दोस्तों कुछ चीज़ें थी जिन्होंने आज के दिन nifty को सपोर्ट किया और आफ्टरनून में दोस्तों ये ऊपर आने लगा। ऑलमोस्ट एक अच्छे बजट की दोस्तों हम भी कामना करते हैं, यहाँ पे हम भी चाहते हैं कि अच्छा बजट आए और काफ़ी अच्छा बजट आए हमारा, जिसके वजह से दोस्तों अगर आप देखेंगे तो Stock Market पे डायरेक्टली और इनडायरेक्टली अफेक्ट तो पड़ता ही है। वेल, यहाँ पे दोस्तों हम कुछ शेयर्स के बात करेंगे जिनमें दोस्तों अगर आप देखेंगे तो अभी कुछ दिनों से हमें काफ़ी गिरावट देखने मिल रही है, बट यहाँ पे दोस्तों आने वाले टाइम में आपको अपसाइड भी देखने मिल सकता है, क्योंकि दोस्तों बजट के बाद इन शेयरों में भी काफ़ी अच्छा अफेक्ट मिलता है। सबसे पहले दोस्तों अगर हम आईटी सेक्टर में देखें तो यहाँ पे विप्रो और टीसीएस दोस्तों इस पर अगर आप ध्यान देंगे तो पिछले एक महीनों में दोस्तों लगभग लगभग ये 20-22 परसेंट नीचे आ चुका है। विप्रो का शेयर ही दोस्तों अगर हम बात करें तो पिछले एक महीने जो इसका हाई था सेवन ट्वेंटी वन रुपीज़ से अभी लगभग फाइव फोर्टी फाइव रुपीज़ के आसपास ट्रेड कर रहा है, जो कि 25 परसेंट के आसपास दोस्तों लगभग नीचे है। यहाँ पे एक और बात दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, ये कोई भी डायरेक्टली सजेशन नहीं है किसी भी शेयर में बाय करने के लिए। यहाँ पे दोस्तों सिर्फ मैं आपको कुछ ब्लू चिप स्टॉक्स दिखा रहा हूँ जिसमें हमें यहाँ पे लोअर साइड देखने मिल रहा है और इनके दोस्तों आने वाले दिन काफ़ी अच्छे हो सकते हैं, ऐसा सिर्फ दोस्तों हमारा मानना है। यहाँ पे कोई फाइनेंशियल एडवाइस है नहीं, सो इस पर भी आप ध्यान रखिए। बाकी अगर आप दोस्तों अगर विप्रो के बाद टीसीएस भी देखेंगे तो टीसीएस में भी पिछले एक महीनों में हमें काफ़ी गिरावट देखने मिली है। लगभग अगर आप देखेंगे दोस्तों इसका जो हाई रहा है फोर थाउजेंड रुपीज़ का, उसके बाद से छत्तीस सौ के आसपास दोस्तों ये ट्रेड कर रहा है। सो ऑलमोस्ट अपने दोस्तों अगर ये हाई से देखेंगे तो लगभग लगभग दस परसेंट डाउन है। और ख़ासकर अगर हम विप्रो की बात करें तो ये पच्चीस परसेंट है। उसके बाद आईआरसीटीसी की भी बात करें दोस्तों तो लगभग ये भी एक पॉइंट पे अच्छा खासा ट्रेड कर रहा है, आठ सौ, आठ सौ पंद्रह, आठ सौ, नौ सौ के अंदर दोस्तों ये ट्रेड कर रहा है। ऐसे ही काफ़ी सारी ब्लू चिप स्टॉक्स हैं दोस्तों जिन पे आप अपनी नज़र रख सकते हैं और बजट के बाद दोस्तों बजट अगर अच्छा रहेगा तो इनमें आने वाले दिनों में उछाल भी हमें देखने मिल सकता है। बट साथ ही साथ दोस्तों अगर मैं आपको इस यूएस का जो ये जो फैसला आया है यूएस के Fed Meeting का, इसका भी इम्पैक्ट हमारे Share Market पे हमें देखने मिल सकता है। सो ओवरऑल दोस्तों मार्केट में कुछ भी हो सकता है, कोई भी प्रिडिक्शन कुछ भी काम आती नहीं है। सो नॉर्मली मार्केट के हिसाब से दोस्तों अगर हम जाएं तो यहाँ पे आपको मार्केट में सतर्क रहना पड़ेगा। और इसी के साथ दोस्तों ये वीडियो भी मैं समाप्त करना चाहूँगा। आज के वीडियो का दोस्तों हमारा लक्ष्य यही था कि जो भी आज के दिन मार्केट में हुआ वो हम आपके सामने रखें।
और यूएस की दोस्तों जो ये Fed की सबसे इम्पॉर्टेंट यहाँ पे बात आई है वो भी आपके सामने रखें। सो यहाँ पे ये दोस्तों आप जान लीजिए कि यूएस का जो Fed का दोस्तों इंटरेस्ट रेट है वो हाइक होने वाला है मार्च से, जिसके वजह से एफआईआई का दोस्तों जो इनफ्लो था वो धीरे धीरे कम होगा और मे बी दोस्तों ये share market पे भी अफेक्ट कर सकता है। सो यही दोस्तों आज का ये वीडियो है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो लाइक ज़रूर कीजिएगा। आपके दोस्तों जो भी प्रश्न होंगे नीचे कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर पूछ सकते हैं। इसी के साथ ये वीडियो हम समाप्त करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।